Hello guys, welcome back again to my YouTube channel, जहां मैं आप लोगों की हेल्प करती हूं कि कैसे गवर्नमेंट जॉब के एग्जाम्स को क्रैक करना है। साथ ही ये बताती हूँ लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स अपडेट। सो जैसे मेरी प्रीवियस वीडियो थी, मैंने Mock test 2 डाला था, तो ये रहा उसका सॉल्यूशन। अगर आपने इसको सॉल्व कर लिया है तो यहाँ पे आप अपने आंसर्स मैच कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन मेरे पास कुछ भी कमेंट्स नहीं आए हैं आंसर से रिलेटेड, तो अगर आपको या तो आपको सब कुछ ही आता है या फिर आपको आपने सॉल्व ही नहीं करा है, तो देखिए Mock test 2 को सॉल्व कीजिए। कोई भी प्रॉब्लम अगर आती है तो कमेंट्स के थ्रू आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो अब हमारा जो एग्ज़ाम है आने ही वाला है 12-13 दिन के अंदर। तो अब इस 12-13 दिन के अंदर हम कैसे अपने नॉलेज को बढ़ा सकते हैं, कैसे हम 150 प्लस स्कोर कर सकते हैं, इसके बारे में जानने के लिए आप मैं इवनिंग में एक वीडियो डालूंगी, उसमें सारी स्ट्रैटेजीज लिखी होंगी, कैसे कैसे पढ़ के आपको 150 प्लस स्कोर आपका आ सकता है, ठीक है। तो आज जो है मैं अपनी इस वीडियो में Mock test 3 लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए, और Mock test 3 में इसके सॉल्यूशंस मैंने इसके साथ ही लगा रखे हैं ताकि आपको टाइम से चीज़ें मिल जाएं। अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपको पता लगेगा कि एग्ज़ाम किस टाइप का आने वाला है। गाइज मैं आपको पहले ही बता रही हूँ, एग्ज़ाम ऑनलाइन मोड का होगा और 2 लाख से ज़्यादा एप्लीकेशंस आई हैं, ठीक है, और सिर्फ 254 सीट्स हैं। अब आप ये समझ लीजिए कि कंपटीशन बहुत हाई रहने वाला है। तो इससे बेटर यही है कि कोई हमसे आगे निकले, हमें अपनी तैयारी को इतना स्ट्रांग रखना है कि हम नंबर 1 पे आ जाएं, ठीक है। तो ये Mock test 3 है हमारा जो मैंने आज लगाया है, आप इसको देखिए, इसमें क्वेश्चंस हैं। मैं आपको कुछ क्वेश्चंस पढ़ के बता देती हूँ। अगर आपको कुछ प्रॉब्लम आएगी तो आप मेरे से कमेंट्स के थ्रू पूछ सकते हैं। साथ ही मैंने मॉक टेस्ट के एंड में इसके सॉल्यूशंस लगाए हैं, ठीक है। हर जो हर सेक्शंस के 40-40 क्वेश्चन हैं, हमारे 5 सब्जेक्ट्स हैं, maths, reasoning, English, GK, Hindi, okay. तो इसमें सारे आपको क्वेश्चंस मिलेंगे। और ये मॉक टेस्ट मेरा है, इसकी आपको PDF की लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी। तो गाइज़ आप खुद भी पढ़िए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि वो लोग भी इसको पढ़ सकें, प्रैक्टिस कर सकें, ताकि सबको ये तैयारी अच्छे से हो सके, ठीक है। ये देखिए लास्ट में मैंने इसके सॉल्यूशंस लगाए हैं, यहाँ पे चेक कीजिएगा, ये रही, ये Mock test 3 के सॉल्यूशंस हैं, ओके। और जो स्टार्टिंग में थे वो Mock test 2 के थे। अगर आपने मेरा Mock test 2 अभी तक देखा नहीं है तो मेरी प्रीवियस वीडियो को आप चेक कीजिएगा। साथ में मैं इस, अ, अपने इस वाले सेक्शन में मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक ऐड कर दूंगी। तो Mock test 3 जो है हमारा, ये मैंने आज लगा दिया है, आप लोग इसको चेक कीजिए, पढ़िए, साथ ही सॉल्व कीजिए। कोई अगर प्रॉब्लम आती है आपको समझने में तो मुझसे पूछ सकते हैं। जैसे कितने ईजी ईजी क्वेश्चंस हैं, लेकिन पेपर का जो है लेवल है वो ठीक नॉर्मल रहेगा, बट कट ऑफ ज़्यादा जा सकती है। जैसे which amendment act of Indian constitution granted special status to Delhi, तो ये एक क्वेश्चन हो गया।
ऐसे ही in which year was kabaddi included as a medal event in Asian Games, ठीक है, ये आप सॉल्यूशन में देखिएगा क्या है इसका आंसर। मैं सिर्फ क्वेश्चंस रीड कर रही हूँ, ठीक है। जैसे ओमकेश्वर डैम कहाँ लोकेटेड है, अगर आपने मेरी जीके की क्लासेस ली हैं तो उसके अंदर मैंने जीके में प्रॉपर एक PDF, मतलब हर क्लास का एक एक PDF डाला हुआ है, जिसके अंदर मैंने पूरे इंडिया से रिलेटेड जितने भी छोटे-छोटे हमारे क्वेश्चंस हैं वो सब मैंने उसमें ऐड किए हुए हैं, ठीक है, जहाँ से आपको करने में प्रॉब्लम नहीं आएगी। जैसे which organisation releases the world economic situation and prospectus in 2021, ये आपका लेटेस्ट क्वेश्चन है, ठीक है। Which type of missile is Prithvi 2, कैसी थी, एंटी रडार थी, एंटी एयरक्राफ्ट थी, एयर टू एयर मिसाइल थी, सरफेस टू सरफेस मिसाइल थी, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पे which country top the climate change performance index, ये भी आप देखिएगा। फिर सारे आंसर्स मैंने इसमें दिए रखे हैं, आप वहाँ से पढ़िए। अगर आपको ये क्वेश्चन नहीं भी आते जीके के तो आप कम से कम ये मान के चलिए मैं 10 Mock test लगाने हैं तो आपको 10 और 40, 440, ठीक है, 400 आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे जीके के। तो अगर उसमें से हमारे 10 भी आ जाते हैं एग्जाम में तो हमारे लिए बेनिफिशियल रहेगा, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए which country hosted the leaders summit of Asia Pacific Economic Cooperation, तो इसका भी आप सोल्यूशन आ गई। एम, एम एस डब्ल्यू एम की फुल फॉर्म हो गई, stands for. When were Padma awards instituted, कब से हुआ था, ठीक है। The part of plant that yields the saffron spice is saffron, saffron होता है आपका केसर, केसर किसमें, कौन से पार्ट में से मिलता है प्लांट के, ठीक है। Minimum support price of paddy is rupees dash per quintal, ठीक है। यहाँ पे the Charminar situated in eastern bank of dash river with the Makkah Masjid, जो चार मीनार, चार मीनार हमारे जैसे हैदराबाद में सिचुएटेड है, तो ये दो क्वेश्चन रेडी हो गए आपके। Pench National Park is situated in which location, ठीक है, ये सब क्वेश्चन हो गए। Capra aegagrus hircus is the scientific name of what, ठीक है। The largest producer of cotton, cotton सबसे ज़्यादा कपास की खेती, ये कपास है, सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है, ठीक है, कहाँ पे, West Bengal, Kerala, Gujarat, Assam. Who was the successor of Chandragupta Maurya, successor मतलब इस, इससे, इसके बाद कौन आया था चंद्रगुप्त मौर्य के बाद। Who was the finance consultant Akbar court, Akbar के कोर्ट में कौन जो है फाइनेंस संभालता था, इनकी मुंशी था। Who was the leader of the great revolt 1857, कौन था ये आपको, ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, देखो ये तो बिना पढ़े भी बंदों को आता ही होगा। The League of Nations was founded in, League of Nations कब फाउंड हुई थी? To keep the peace after World War One, सबको पता है वर्ल्ड वार वन कब हुई थी हमारी, उसके बाद जो है लीग ऑफ नेशंस कब फाउंडेड हुई थी। तो ये सब क्वेश्चंस हैं, ये हमारे पेपर में आने हैं, ठीक है। नीचे आपको मैथमेटिक्स मिलेगा, मैथमेटिक्स के अलावा आप, मैं मैथ्स के कुछ खास टॉपिक्स बताऊंगी जिसमें से क्वेश्चन आपके 100% आने ही आने हैं, 4 से 5, तो वो आप ज़रूर पढ़िएगा, उस टॉपिक को रेडी कीजिएगा। साथ में रीजनिंग आपकी नॉर्मल लेवल की आने वाली है। अगर जिस, जिन स्टूडेंट्स ने एसएससी वगैरह की तैयारी कर रखी है तो उनके लिए रीजनिंग करना कोई टफ बात नहीं होगी।
और हिंदी, हिंदी का सेक्शन तो हमारा नॉर्मल ही आता है, बहुत ईजी आता है। जिसको हिंदी में काफ़ी इंटरेस्ट है तो वो पर्सन आराम से इसको क्रैक कर सकता है, फोर्टी आउट ऑफ फोर्टी ला सकता है हिंदी के सेक्शन में। So this is me Tanvi Dhyani and this is all about today. So I am going to signing off right now. मिलते हैं शाम को। शाम की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कौन सी स्ट्रैटेजी यूज़ करें अपने 150 प्लस स्कोर लाने के लिए, 150 प्लस टारगेट, तभी आप कट ऑफ में आएंगे, अदरवाइज़ टारगेट अचीव करना बहुत मुश्किल होगा। Thank you so much, good bye.